बीते दिन हमने आपको सलमान की दरिया दिली और उनकी वो तस्वीरें दिखाई जिसमें उन्होंने अपने इतने तगड़े सिक्योरिटी के घेरे को साइड करते हुए एक नन्हे से फैन को गले लगा लिया। लेकिन उसके थोड़े ही देर बाद आ गई वो वीडियो जिस पर अब लोग सलमान की आलोचना कर रहे हैं। अब सलमान भाईजान ने किया ही कुछ ऐसा है कि कोई शांत रह ही नहीं पा रहा। दरअसल सलमान खान पहुंचे हैं अबू धाबी, जहां आईफा 2023 का आगाज हो रहा है। यहाँ फिल्मी दुनिया की बेशुमार हंसी हस्तियां पहुंच चुकी हैं, जिसमें फराह खान, राजकुमार, अभिषेक बच्चन और विकी कौशल के नाम शामिल हैं। ऐसे में एक्टर्स हर वक्त पेपराजी से घिरे हुए हैं, जिन्हें इंतजार है कि कब कोई भी कैसी भी हरकत करे और उसे कैमरे में कैद करके वायरल कर दिया जाए। इसी चक्कर में कैमरे में कैद हो गए सलमान खान और विकी कौशल, जहां एक ओर विकी पहले से ही मौजूद थे, लोगों से मिल रहे थे, वहीं दूसरी ओर सामने से आ रहे सलमान खान के घेरे ने विक्की को ऐसे साइड किया मानो कोई विक्की को पहचानता ही ना हो। आपको बता दें, विकी कौशल इस ग्रैंड इवेंट को होस्ट भी करने वाले हैं। गार्ड्स का विकी को साइड करना एक बार को फैंस हजम भी कर ले रहे हैं, लेकिन बात वो हजम नहीं हो रही जो सलमान खान ने किया। दरअसल जब गार्ड्स ने विकी को साइड किया तो खुद विकी सलमान से कुछ कहने के लिए मुड़े, लेकिन सलमान ने उन्हें पूरी तरह इग्नोर कर दिया। बस क्या था, वीडियो कैद हुई, सोशल मीडिया के समंदर में गोते खाने लगी, जिसमें अब लगातार सलमान की आलोचना ही हो रही है। वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि सलमान ने यहां रुककर विकी को सिर्फ एक लुक दिया और आगे बढ़ गए। ये बात ना ही विकी के फैंस को रास आ रही है, ना ही सलमान के फैंस को समझ आ रही है कि आखिर इस गुस्से की वजह क्या है। वहीं कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि कहीं इसके पीछे की वजह कैट यानी विकी कौशल की पत्नी कैटरीना तो नहीं, ये कोई नहीं जानता, लेकिन बातें तो खूब हो रही हैं। Bollywood से जुड़ी ऐसी तमाम चटपटी खबरों के लिए बने रहिए Newstrack के साथ।